हेलो फ्रेंड्स, हम रोज़ आसमान में चांद को देखते हैं एंड रोज़ ही उसकी shape बदली होती है। कभी वो छोटा होता है एंड कभी वो बड़ा होता है। तो ऐसा क्यों होता है, आइए समझते हैं। बट पहले अगर आप मेरे चैनल पे फॉर the first time आ रहे हैं तो उसे सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। क्या आप जानते हैं कि चांद की अपनी कोई लाइट नहीं होती? सनलाइट जो उस पर फॉल करती है वही हम तक रिफ्लेक्ट करती है और हमें Moon दिखाई देता है। जिस दिन हमें चांद पूरा दिखता है उसे Full Moon डे कहते हैं। And after that for every night moon gets thinner and thinner, जिसे हम वैनिंग कहते हैं। एंड फिफ्टींथ डे पे हमें Moon नहीं दिखता है, जिसे हम New Moon डे कहते हैं। And after that for every night moons appear to get bigger and bigger, जिसे वैक्सिंग कहते हैं। एंड फिफ्टींथ डे हमें फिर से पूरा चांद दिखता है। In various shapes of moon को फेसेस ऑफ Moon कहते हैं। अब ऐसा क्यों होता है? Moon जो है वो अर्थ के अराउंड चक्कर लगाता है एंड साथ ही साथ वो अपने एक्सिस पर भी रोटेट करता है। एंड अर्थ जो है वो सन के अराउंड चक्कर लगाती है, इसीलिए सनलाइट रोज Moon के अलग-अलग पार्ट्स पे पड़ती है। तो जिस पार्ट पे वो लाइट पड़ती है वो पार्ट हमें दिखाई देता है। एंड क्या आप जानते हैं कि हमें सिर्फ 60% ऑफ Moon सरफेस ही अर्थ से दिखता है। इसे नियर साइड कहते हैं और जो साइड हमें नहीं दिखती उसे फार साइड कहते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि Moon जो अपने एक्सिस पे रोटेट करता है एंड जो चक्कर वो अर्थ के अराउंड लगाता है उसमें सेम अमाउंट ऑफ टाइम लगता है, इसीलिए हमें सिर्फ Moon का एक ही सरफेस विजिबल होता है अर्थ से। अलग-अलग फेसेस ऑफ Moon होते हैं new moon, waxing crescent, first quarter, waxing gibbous, full moon, waning gibbous, last quarter and waning crescent. India में कई फेस्टिवल्स Moon के फेज के हिसाब से सेलिब्रेट किए जाते हैं, जैसे Diwali is on new moon day, Buddha Purnima and Guru Nanak birthday is on full moon day, idulfitri on the day following the sight of crescent moon.